वहीं दुस्री तरफ राजिस्तान में कडाकी की सर्दी और शीत लहर का दोड जारी है प्रदेश की जादा तर जिलों में पारा लुटक गया है आउंटाबू में तापमान माइनस जुनिव डिग्री पर पहुँच चुका है तो वहीं चुरू में 1.9 पिलानी में 3.9 सीकर में 4 डिग्री और जैपूर में भी 7.4 डिग्री सेल्शिस तापमान दर्चुआ है मौसर विभा के मताबिक अकली 3-4 दिन तापमान शुष्क रहेगा मकर सकरान्ती और उसके बाद अगली एक या दो दिन तक शीत लहर भी जारी रहेगी हाला कि दिन के समय धूप निकलने से दोपहर की तापमान में 3-4 डिग्री तक की बड़ उत्री देखी जा सकती है लेकिन उत्री पहाडी लाकों में बर्फारी से चल रही थंडी हवाओं की कारट पूरे उत्री भारत में छुटरन बरकरार रहने वाली है जैपुर की सेंटर पार्क से मौसम का हाल बता रहे है निज इंडिया के प्रधान सवधाता निरश शर्मा प्रदेश में शीत लहर का दौर लगातार बना हुआ है और कडाके की सर्दी राजधनी जैपुर समेथ पूरे राजस्तान में पड़ रही है उत्री इलाकों से आ रही ठंडी हवाओं और पश्चिम विक्षोप के चलते सर्दी के अंदर जो है उच्छाल आया है और टेंपरेचर के अंदर गिरावट आई है मौसमा इभाग की माने तो अगले तीन से चार जिन तक जो तापमान है वो परदेश के अंदर शुष्क बना रहा है और इस वक्त आप देख सकते हैं परदेश के विविन जो इस प्रकार के पार्क्स हैं बड़े पार्क्स हैं वहाँ पर लोग धूप निकलने के बाद जो ह मौनिंग वाग जो है वह वाग भी की जा सके निश्ची दुरुप से यह नजारा है जो कि बताता है कि लोग अपनी सेहत के प्रतिपीस कोरोना लॉक्डाउन के दौरान और कोरोना महामारी के दौरान जो है सावचेत हुए हाला कि अनलॉक की पूरी प्रक्रिया लंबी चल जो है मौसम शुष्क रहने वाला है क्योंकि उत्री जो हवाएं है वो लगाता है बरफीली ठंडी हवाएं उसके चालते तापमान के अंदर गिरावाट दिन के तापमान में भी दर्द हो रही है हाला कि पूर्वी राजस्तान के अंदर कई जगे हलके बादल चाहे रह सकत है लेकिन सुबह और शाम जो है तेज संडक और शीत लहर का प्रकौप देखने को मिल सकता है ऐसे में सावधानी रखें और टू वीलर्स पर जो लोग निकलते हैं या जो रहागीर पैदल जाते हैं उनके लिए खास तोर पर यह समय है कि अपने आपको सर्दी से बचाओ कर के बाहर निकले के में सुरेश कुमार गोएल के साथ रहा है